हाँ तो नमस्कार भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study point पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमने Class-12th subject Agriculture के पशुपालन विज्ञान की क्लासें कंटिन्यू कर रखी हैं, जिसमें पिछली क्लास में हमने जो, जो Chapter 13 है उसकी नस्लें हैं, नस्लों का वर्गीकरण हमने पढ़ लिया था। आज हम बात करेंगे एक एक नस्ल के बारे में, जिसमें हम उसके उत्पत्ति स्थान, वितरण और उसकी विशेषताएं, उपयोगिता आदि के बारे में संपूर्ण चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले आती है अपने गिर नस्ल। गिर नस्ल यानी कि गाय की जो गिर नस्ल है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहले गिर नस्ल के बारे में। गिर नस्ल का जो उत्पत्ति स्थान एवं वितरण है उसके बारे में हम चर्चा करें तो इसका उत्पत्ति स्थान, सबसे पहले हम गिर नस्ल के उत्पत्ति स्थान एवं वितरण के बारे में बात करेंगे। वितरण तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस नस्ल का मूल स्थान यानी कि इसका जो मूल उत्पत्ति स्थान है वो काठियावाड़ वन क्षेत्र है। अर्थात इस नस्ल का जो उत्पत्ति स्थान है वो क्या है? काठियावाड़, काठियावाड़ वन क्षेत्र इसका उत्पत्ति स्थान है। सॉरी, आगे हम बात करें इसके वितरण के बारे में तो इसका वितरण, यह नस्ल कहाँ कहाँ पर फैली हुई है, इसका वितरण कितनी दूर तक हुआ है, तो इसका नस्ल, इस नस्ल का वितरण है जूनागढ़, भावनगर एवं अमरेली जिलों में यह पाई जाती है। इस नस्ल का वितरण कहाँ कहाँ पर है? जूनागढ़, भावनगर एवं अमरेली जिलों में यह नस्ल पाई जाती है। जो गिर नस्ल है वो राजस्थान के अजमेर व भीलवाड़ा जिले में भी पाई जाती है। यह राजस्थान के कौन से जिलों में पाई जाती है? राजस्थान के अजमेर व भीलवाड़ा जिले में पाई जाती है। जिले में पाई जाती है या प्रेजेंट होती है, पी यानी प्रेजेंट या पाई जाती है। आगे हम बात करें गिर नस्ल की विशेषता के बारे में। जो इसकी विशेषताएं हैं वो क्या-क्या विशेषताएं हैं गिर नस्ल की विशेषताएं। विशेषताओं में हम बात करेंगे उसके शारीरिक विशेषताओं के बारे में, उसका शरीर कैसा है, उसका जो आंखें हैं, उसके कान हैं, सींग है, इस सभी के बारे में हम उसके बात करेंगे। सबसे पहले बात करें इसके रंग के बारे में, तो इन इस नस्ल के जो पशुओं का रंग है वो होता है लाल सफ़ेद।
जिस पर काले, कत्थई व सफ़ेद धब्बे होते हैं। शरीर कैसा होता है? इनका शरीर सुडौल, भारी। कान, कान कैसे होते हैं? कान होते हैं लंबे, लंबे और लटकते हुए, यानी कि नीचे लटके हुए होते हैं। माथा होता है, माथा होता है इनका चौड़ा वह उभरा हुआ। सींग की बात करें तो इनके सींग होते हैं लंबे व मोटे मोटे। सींग लंबे भी होते हैं और मोटे मोटे भी होते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें इनकी गर्दन की लंबाई के बारे में तो गर्दन लंबी और पतली होती है। इनकी गर्दन लंबी भी होती है और पतली भी होती है तथा अयन पीछे तक फैला हुआ होता है। इनका अयन, अयन जिसको सामान्य भाषा में हम बोलते हैं गादी, अयन क्या होता है? पीछे तक लटकाव या पीछे तक फैला होता है। नेक्स्ट अगर बात करें गिर गाय का भार, इसका शरीर भार कितना होता है, तो गिर गाय का जो शरीर भार होता है, गिर गाय। नेक्स्ट अगर बात करें गिर गाय के भार के बारे में तो इसका भार होता है तीन सौ अस्सी से साढ़े चार सौ किलोग्राम तक इसका वजन होता है। तथा आगे इसका बात करें हम इसके, ये तो हो गया मादा का भार, गिर गाय के मादा का भार हो गया ये तो। तथा इसकी जो नर पशु है, नर पशु का जो भार होता है वो मादा के भार के अपेक्षा अधिक होता है। तो नर का भार होता है साढ़े पाँच सौ से साढ़े छः सौ किलोग्राम इस नस्ल के पशुओं का भार होता है। नेक्स्ट अगर बात करें इसकी उपयोगिता के बारे में, नेक्स्ट आता है उपयोगिता। आगे हम बात करें इसकी उपयोगिता के बारे में तो गिर नस्ल की गाय का दूध उत्पादन, इसका दूध उत्पादन होता है दूध उत्पादन, इसका जो दूध उत्पादन होता है 1500 से 1800 लीटर प्रति ब्यांत होता है। और इसकी औसत वसा प्रतिशत होती है वो कितनी होती है? औसत वसा, इसकी औसत वसा होती है साढ़े चार प्रतिशत। यानी कि इसका दूध उत्पादन होता है 1500 से 1800 लीटर प्रति ब्यांत और इसका जो वसा होती है औसत वसा वो होती है साढ़े चार प्रतिशत औसत वसा इसकी होती है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट हम बात करेंगे थारपारकर नस्ल की उत्पत्ति स्थान, वितरण, विशेषताएं और उपयोगिता के बारे में। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।